हालो फ्रेंट्स, आज हम आपके साथ फिर से एक नया वीडियो लेके आएं, ये वीडियो है हमारा बादाम के खलुए का, एनरजी दे, सकती बढ़ाए, ताकत दे और दिमाग को ठंडा रखे, इसके लिए मैंने ये एक डिबदे से बदाम लिये थे और इसको हमने मेक्सी के जार में बिना पानी डाले, पीस कर रेडी किया, एक धरदरा सा पेस्ट इसका बना कर हमने रेडी कर लिया है, अब हम क्या क करेंगे, हमने ये कड़ाई में थोड़ा सा देशीगी डाला है, एक कल्ची भर के, अब हमने जो ये पीस के इसका पेस्ट बना कर रेडी किया है, आप देख सकते हैं, कि ये हमने इस तरीक से धरदरा सा पेस्ट बना कर इसका रेडी कर लिया है, एक चीज का आप ध्यान सकते हैं, अब इस पेस्ट को हम, जो हमने कड़ाई में घी डाला है, उसके अंदर हम डाल देंगे, एक टिप्स, अगर आप चाहें, तो इसको भिगा कर छिलके निकाल कर भी इसका अलवा बना सकते हैं, लेकिन हमने इसके छिलके नहीं निकाले थे, हमने इसको इसी तरीके स इसको डाल दिया, अब हम इसको गैस दी, फ्लेम बिल्ट को स्लो रखे, इसको दीमी दीमी गैस पर भून कर गुलाब हेड़ी करेंगे, कि तक क्रिस्पी हुआ है, अब हम इसके अंदर थोड़ा सा दूद एड़ करेंगे, और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, दूद को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर उसके बाद हम इसके अंदर चीनी अड़ करेंगे, अभी हम दूद डालने के बाद भी इसको 2-3 मिनट तक इसी तरीके से भूनेंगे, फिर हम उसके बाद इसके अंदर चीनी अड़ करेंगे, यह देखिए, जिस तरीके से हम हमने बादाम को सुखाया है, उसी तरीके से हम दूद को भी अच्छे से ब्राइ कर लेंगे, निक्स कर देंगे, इसमें हमने चीनी खड़ी ही डालिए, अगर आप चाहें तो आप चीनी इसमें पीस कर भी डाल सकते हैं, यह देखें, अब हम इसको अभी हम थोड़ी देल और बूनेंगे ताकि हमारे चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो जाए, अब हम इसके अंदर एक चुप की इलाइची पॉडर मिक डालेंगे और थोड़े से बादाम डालेंगे ये देखिए हमारा हलुआ बनकर रेडी हो गया है हमने इसके अंदर ठोड़े से काजु डाल दिये और हमने ये हरी इलाइची का एक छोड़ी चमच हरी इलाइची का पाउडर ऊपर से स्प्रांगल कर देंगे ये रिखिए हमारा हलुआ बनकर रेडी हो गया प्रेंट्स आप भी इस तरीके से बनाएगा पर हाँ दोस्तों आप में अभी तक हमारा फिल चैनल पर फेली बा रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन कॉल पर प्लस और वीडियो को अपने फ्रेंट्स और फैमली के साथ चेयर कीजिए हम अपने चैनल पर इसी त दिखाते हैं हमारा हल्वा कितना सॉप्ट बन की रिडियो हुआ है मिलते एक नए वीडियो के साथ थेंक्स पॉर वाचिंग